क्योंकि धन मूल आवश्रक्ताओं को पूरा करने में सायक होता है किन्त जब कोई विक्ति इच्छाओं को आवश्रक्ता समझने लगे तो धन कितना ही क्यों ना पर्याप्त नहीं होता क्योंकि इच्छाएं अंतहीन इसलिए मनुष्य कभी ना समाप्त होने वाली इच्छाओं की पूर्ती है तो नन संचे को ही अपने जीवन का लक्ष समझ लेता है वो लोभी बन जाता है वो भूल जाता है कि उसकी जीवन का मुख्य लक्ष इश्वर के समी पाना अपने जीवन की निरर्थक्ता और व्यर्थता का भूद नहीं होता बिलकुल उस व्यापारी की बाती कौन व्यापारी प्रभू वो व्यापारी जिसके पास इस सत्सार में जीवन निर्वाहे तु सब कुछ था उसके पास घर था छोटा था किन्तु उसके परिवार के लिए पर्याप्त था उसके छोटे से परिवार की आवशक्ताओं को पूरा करने हे तु भोजन वो धन की भी कोई कमी नहीं थी किन्तु व्यापारी सरेव और धनसंपत्ती संचे करने की चिंता में डूबा रहता था सब कुछ होते हुए भी वो सुखी नहीं था क्यूंकि वो यही सोचता रहता था कि उसके पास क्या-क्या नहीं एक दिन किसी ने उसे बताया कि नारायन के वर्दान से सब कुछ मिल सकता है धन के लोब में वो नारायन की तपस्या करने निकल पड़ा ओम वैस्टुवे नामहा और इस प्रकार तो कही वर्शोद नारायन की तपस्या करता है ओम वैस्टुवे नामहा ओम वैस्टुवे नामहा ओम वैस्टुवे नामहा ओम वैस्टुवे नामहा वैस्टुवे नामहा प्रणाम प्रफू मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसंद हूँ मांगो क्या वर्दान मांगना चाहते हो कि प्रफू मुझे समस्थ संसार की भूमी चाहिए संसार में जतना भी धन है सब्धेरा हो जाए किया मैं तुमसे पूछ सकता हूँ है तुम्हें इतना सब कुछ क्यों चाहिए मैं सुखी रहना चाहता हूं प्रफू और धन संपत्ति वह शुक का माध्यम है किन्तु संसार की परिभाशा हर किसी के लिए भिन होती है वाइस कुए में बैठे मेंडर के लिए वह संसार होता है तुम बताओ वाइस तुमहारे लिए संसार की क्या परिभाशा है अश्फJust सब कुछ प्रफु जो कुछ भी मुझे दिखाई दे रहा है वो सब कुछ संसार ही तो है प्रभू उचित है मैं तुम्हे वर्दान देता हूँ कि जितना भी संसार तुम अपने नेत्रों से स्वैम देख सको वो तुम्हारा होगा किन्तु जो तुम नहीं देखोगे वो तुम्हारा नहीं होगा अब अब ये संसार का सबसे धनी व्यक्ति मैं बन जाओंगा प्रभू अब सबसे सुखी भी सब मेरा ये सब भी मेरा उस्ते सोजा यदि वो दोड़ के समस संसार को देख ले तो अर्दान अनुसार सब उसका हो जाए यहां से वहां वहां से हां वो चारो दिशाओ में भागने लगा जो भी दिखा वो उसे अपना बनाता गया किन्तु उसका लालज कम नहीं अब भी तो और वर्दाग दिलंतर भागते रहने के कारण शीग है उसका शरील उसका साथ देने में समर्थ होगे अब भागते बनाता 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 है और इस प्रकार उसके पास के वल उतनी ही भूमी रही जिस पे उसका मिद्शरीर पड़ा हुआ था अखेला उसके पास उसके परिवार का सुख भी था किन्तु उसने उसका अनंद नहीं उठाया इसलिए सुखी जीवन हे तु धन की प्रचूरता नहीं अभी तो अपने इच्छा और आवशक्ता में अंतर समझना निवाद रहा है किन्तु प्रभू जो पहले से ही धनी हो उससे क्या करना चाहिए दन चाहे कितना भी हो रिश्यत्र मूल आवशकता है तो केबल उतनी ही अंधगने के लिए वस्त्र पीट भरने के लिए आहाद और शयन के लिए भावद इन आवशक्ताओं के पूर्ण होने के पश्चात जो भी है वो इच्छा है दनी व्यक्ति के पास जो भी अतिरिक्त धन होता है वो से दान करना चाहिए उनके उद्धार के लिए जो अपनी मूल आवशक्ताओं को पूरा नहीं कर सकते ऐसा करने से इस अंसार में समानता हो भेश नहीं हो का सद्वावना बनी रहेग किन्त कुछ व्यक्ति इस तत्ति को समझ ही नहीं बाते उन्हें अपने कत्त के ओवए धन से इतना हमोव हो जाता है कि वो उसका एक अंच भी किसी और को नहीं देना चाहते कि वोหाव मोव कि गूल कि अन्हें एक पाता है कि वेऽ ट्रणनन्दी अवार्शव कि य॥